कि जब भी आप कुछ काम करने जा रहे हो या आप कुछ काम कर रहे हो, अगर आप कोई भी काम करोगे तो problems तो आएंगी। अगर कोई problems नहीं आ रही है, इसका मतलब यह है कि आप कुछ कर ही नहीं रहे हो। दुनिया में हर वो आदमी जिसने कुछ किया है उसको problems तो आई है। दिक्कत ये नहीं कि लाइफ में problems हैं, दिक्कत ये कि हम उस problem को एंटरटेन किस तरीके से करते हैं। मेरा ऐसा मानना है कि अगर आप problem पे बहुत ज़्यादा FOCUS करते हो और problem को डिस्कस करते हो तो उस एक problem से 10 और problem निकल आती है। problem की इंपॉर्टेंस सिर्फ तभी तक है जब तक हम उस problem को आइडेंटिफाई नहीं कर लेते हैं। एक बार हमने उस problem को आइडेंटिफाई कर लिया है, उसके बाद हमको FOCUS करना है उसके solution के ऊपर। अगर आप problem को डिस्कस करोगे तो आप 10 नई problem निकाल लोगे उसके पीछे से। अगर आप solution पर FOCUS करोगे तो आप 10 solution भी निकाल लोगे। अब डिपेंड इस चीज़ पे करता है आप किस चीज़ पे FOCUS करते हो। मेरा ये मानना है आप सिर्फ problem पे FOCUS करो तब तक जब तक उसको आइडेंटिफाई नहीं कर लेते हो। एक बार आपने उस problem को आइडेंटिफाई कर लिया, उसके बाद उसको आप साइड में रख के सिर्फ और सिर्फ solution पे FOCUS करो। अगर आप solution पे FOCUS करोगे, solution पे आप डिस्कस करोगे तो आप solution निकाल लोगे। और solution का मतलब ये नहीं होता कि हम किसी और से कुछ एक्सपेक्ट कर रहे हैं। For example, recently maximum business suffer कर रहे हैं because of government policy. अगर उसका solution वो ये बोले कि गवर्नमेंट हमारी कुछ पॉलिसी चेंज कर दे या टैक्सेशन को ईजी कर दे तो मेरा बिजनेस मैं अच्छे से रन कर पाऊंगा, तो ये एक solution नहीं हुआ। solution होना चाहिए अपने आप से। सब चीजें अपनी जगह एज it is रहेंगी, उसके बाद हम क्या करें कि हम इस problem से ओवरकम कर जाएं, वो एक solution हुआ। तो solution हमेशा हमको अपने आप से ढूंढना है, हमको किसी और से एक्सपेक्ट नहीं करना है कोई हमको solution देगा या कोई कुछ करेगा तो हम solution ले पाएंगे। अदरवाइज वो सिर्फ एक विश है, हम चाहते हैं कि ऐसा हो, लेकिन वो एक solution नहीं है। solution हमेशा अपने आप से होना चाहिए।